ओम शांति। आज 25 दिसंबर 2022 है और प्यारे बाबा ने आज हम बच्चों को हाईएस्ट और होलीएस्ट आत्मा की निशानी भी बतलाई है। हम ब्राह्मण बच्चे ही सारे सृष्टि के चक्र में हाईएस्ट भी बनते हैं और होलीएस्ट भी बनते हैं। साथ ही साथ बाबा ने हमें संपूर्ण पवित्रता के बारे में भी बतलाया। सच्चा वैष्णव वो है जो अपने मन और बुद्धि के द्वारा भी कोई भी अपवित्र संकल्प टच नहीं कर सकता। आज बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया, संगम युग पर हर समय, हर संकल्प, हर सेकंड को समर्थ बनाने वाले ज्ञान स्वरूप भव। हमें ज्ञान सुनना सुनाना तो सहज लगता है, लेकिन क्या हम ज्ञान के स्वरूप बनते हैं? ज्ञान का स्वरूप बनना यानी ज्ञान को अपने प्रैक्टिकल जीवन में ले आना। प्रैक्टिकल जीवन अर्थात जब हम कर्मों में आते हैं, संबंध में आते हैं, वाचा में आते हैं, संकल्प रचते हैं, तो क्या वो ज्ञान के प्रमाण है या वो अज्ञान के वश होता है? अगर वो ज्ञान के प्रमाण होगा तो श्रीमत अनुसार होगा, आत्म अभिमानी स्थिति में होगा, परमात्मा की स्मृति में होगा। अगर वो इस विधि से नहीं किया गया है, किसी और विधि से किया गया है, तो उसके अंदर कहीं ना कहीं wasteful thoughts, wasteful actions, wasteful words ज़रूर होंगे। हम जब अपने संकल्पों को, अपनी वाणी को, अपने कर्मों को श्रेष्ठ और समर्थ बनाते हैं तो हम अपनी आत्मा में भी बल भरते हैं। और जहाँ पर समर्थ होता है वहाँ स्वाभाविक व्यर्थ नहीं होता, क्योंकि जहाँ पर रोशनी है वहाँ पर अंधकार नहीं हो सकता। तो हमें ये चेक करना है कि हमारे ये सभी खजाने वेस्ट न जाएं, हम स्वरूप में उनको लेकर आएं, प्रैक्टिकल जीवन से दिखाई दे कि ये शांत स्वरूप है, तो हमारा मन भी शांत है, हमारी दृष्टि भी शांति के वाइब्रेशंस फैलाती हो, हमारे मुख कमल से भी ऐसे शब्द निकले जिससे दूसरों को सुनकर ही शांति का एहसास हो।
ये है शांत स्वरूप बनना। तो हमें प्रैक्टिकल में सबसे पहले अपने संकल्पों को श्रेष्ठ बनाना है, तो स्वाभाविक ही हमारी वाणी, हमारे कर्म और हमारे संबंध भी श्रेष्ठ बन जाएंगे और हम इस ज्ञान का स्वरूप बन जाएंगे। ओम शांति।